असलाम उलेकुम हयास की चैनल व्लोग में खुश्याम दीद आज की हमारी रेसिपी है स्मुसा पिन्विल्स तो यह बहुत ही मज़ेक है रमजान के लिए और वैसे भी नॉर्मली आप टी पार्टी व्गारा के लिए शाम की चाही के साथ इस्तमाल कर सकते हैं जिसना है बहु इनको मैंने कर लिया है और इनको बौल करने के बाद खिलका मैंने उता लिया इनको हम मैश कर लेंगे अच्छे से और इसमें ये बाकी के इंग्रीडिएंट्स चामील करेंगे जो यह है ग्रीव छिली है फाइन चॉप की हुई दो ती तीन सा चार यह है आप अपने सुखा धनिया है मोटा मोटा कुटा हुआ तो अब हम इनको सब को शामिल करेंगे ये आलों को मैश करने के बाद आलों को मैश कर लूँ अच्छे से तो अब मैं इनमें ये तमाम इंग्रिडियन्स जो हैं तो अड़ कर दूँगी और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लूगी जी तो इनको अब मिक्स करना है मिक्स करने के बाद फिर हम इनको पटी पे लगाएंगे स्मोसे की पटी पे लगाएंगे जी तो इस स्मोसे की पटी पे मैं अच्छी सी लेयर लगाऊंगी ना बहुत ज़्यादा मोर्टी और ना ही बहुत ज़्यादा पतली मुनास्ब सी लेर लगानी है आमेजे की हमने इस पे ये मुसापटी मार्कीट से बहुत ही कम कीमत में अवेल है टाइम की बच्चत के लिए मैंने रहीं से ली है मार्कीट से ही ली है घर पे भी बिदाना कोई मुश्किल तो नहीं है लेकिन अचानक से आपको बनाना पड़े तो मार्कीट से भी अराम से वेल कर सकते हैं इसकी फाइन सी लेर लगा के हम इसको हम अच्छे से रोल कर लेंगे इस तरह से हम इसको रोल करेंगे और अगर आप जाहें तो इसको इसी तरह से मैदे और पानी के बैटर में पतला से हम बैटर बना लेंगे उसमें डिप करके भी फ्राइ कर सकते हैं लेकिन क्योंकि हम पिन्वील्स बना रहे हैं तो हम इस तरह से इसको काट लेंगे और अब हम इसको बैटर में डिप करेंगे और सिधा गरम ऑईल में फ्राइ कर लेके इस तरह आपने बाकी के पिन्विल्स भी ट्रेडी कर लेने है जब एक्साइट डन हो जाएगी तो फिर आप इसे डन कीचेगा फॉरण जल्दी नहीं खलाएगा इनकी शकल तैयार होके कुछ इस तरह की निकलेगी जी तो ये मैंने अपने फूरण पिन्विल्स ट्रेडी कर लिए हैं बहुत ही मज़ेके हैं अफ्तार के लिए तो इसको मैंने ग्रीन चिली सॉस के साथ और ग्रीन चट्मी को दही के साथ मिक्स करके तर्प करूंगी बहुत ही मज़ेके लगते हैं बहुत ही मज़ेके बने थे और एक बार बनाये हैं तक्रीबन रोजी बच्चों की ये फर्वाश होती है कि अफ्तार में यही मिलें आप लोग भी बनाएए इनजाए कीजिए गर्वालों से दाट